Hindi Foodzone channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों। यहाँ पर आपको बहुत ही आसान रेसिपीज़ मिलेंगी, वो भी हिंदी में। तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और चलिए चलते हैं हम फटाफट आज की recipe देख लेते हैं।
सर्दियों का सीज़न शुरू हो गया है दोस्तों, ऐसे में mooli ke patte की आलू के साथ भुजिया चटपटी अगर बनाई जाए तो बहुत ही tasty लगती है। अगर इसे गर्मा गर्म पराठे के साथ आप सर्दियों के सीज़न में खाएंगे तो मज़ा ही आ जाएगा। चलिए इसे बनाते हैं बहुत ही सिंपल तरीके से, लेकिन बेहद स्वादिष्ट और हेल्दी होगी ये सब्ज़ी। कढ़ाई में इसे बनाएंगे तो यहाँ पर मैंने कढ़ाई गैस पर चढ़ा दी है। अब हम इसमें डालेंगे एक टेबल स्पून ऑयल। सरसों के तेल में बना रही हूँ, आप कोई भी कुकिंग ऑयल ले सकते हैं। आप इसे लोहे की कढ़ाई में बनाएंगे तो ये और भी ज़्यादा स्वादिष्ट बनेगी। तेल जब अच्छी तरह से गर्म हो जाएगा तो इसमें हम हींग डाल देंगे एक चौथाई चम्मच, और साथ ही साथ ढेर सारा लहसुन डालेंगे क्योंकि सर्दियों में लहसुन थोड़ा गर्म होता है तो बढ़िया फ़ायदा भी करता है आपको, और इसका जो फ्लेवर है वो भी बहुत अच्छा आता है। इसे हम कम से कम मसाले में बनाएंगे, बहुत ही हेल्दी और tasty तरीके से बनाएंगे। तो देखिए लहसुन कितनी बढ़िया तरीके से भुन गया है। तब हम इसमें एक कटोरी के लगभग कटे हुए आलू डाल देंगे। आलू को मैंने छील लिया था और फिर इन्हें काट लिया है मीडियम साइज़ के टुकड़ों में। यहाँ पर मैं लगभग तीन लोगों के लिए सब्ज़ी बना रही हूँ। अगर आप ज़्यादा लोगों के लिए बनाने वाले हैं तो तेल और बाकी चीज़ों की मात्रा बढ़ा दीजिएगा। थोड़ी सी हल्दी डाल लेते हैं एक चौथाई चम्मच के जितना, और ये जो आलू है इसे अभी हम इस तरह से थोड़ा सा मिक्स कर लेते हैं। आप चाहे तो इसे थोड़ा सा फ्राई भी कर सकते हैं दो से तीन मिनट तक और थोड़े ज़्यादा तेल में, लेकिन जैसा कि मैंने बताया हेल्दी तरीके से तो बहुत कम ही तेल, मैंने एक चम्मच तेल यहाँ पर लिया है। जब तक आलू थोड़ी सी पक रही है तेल में, यहाँ पर मूली के पत्ते हैं। देखिए कितने बढ़िया हरे हरे मूली के पत्ते हैं। मैंने तो अपने खुद के गार्डन से ही तोड़े हैं। आप बाज़ार से लाते हैं तो उन्हें अच्छी तरह से धो लीजिएगा और इस तरह से कलेक्ट करके, जैसे मैंने बंच बनाया है, और चाकू की मदद से इस तरह आपको बारीक बारीक काट लेना है। इस तरह से काटने में बहुत ही सहूलियत रहती है और बहुत ही अच्छा साग कटकर तैयार होता है। देखिए साग मैंने काट लिया है। अब चलिए इधर देखिए आलू में कितना बढ़िया कलर आया है। तो इसी तरह से आपको आलू को फ्राई करना है और जब आलू कुछ इस तरह की गोल्डन ब्राउन हो जाएगी तो हम इसमें मूली का जो ये पत्तों का साग है इसे डाल देंगे। इसमें हम मूली का इस्तेमाल नहीं करेंगे क्योंकि उसका टेस्ट अलग होता है और बहुत सारे लोगों को नहीं पसंद होता है। देखिए कितना इसकी क्वांटिटी कितनी कम हो गई है मिक्स करते हैं क्योंकि ये पत्ते हैं और बहुत ही अच्छा कलर है, कितना अच्छा आपको दिख ही रहा होगा। अब हमें इसे पकाना है पत्तों को और आलू को साथ ही साथ में। तो नमक अभी तक हमने नहीं डाला था, हम इसमें नमक डाल देंगे इसी स्टेज में। तो नमक आपको अपने स्वाद के हिसाब से ही डालना है। हरी सब्जी है तो नमक बहुत ही संभल कर डालिएगा क्योंकि पकने के बाद ये कम हो जाती है। इसे धीमी आंच में ही पकाना है, कवर करके पकाना है। और देखिए पकने के बाद में आलू इतनी अच्छी तरीके से पक गए हैं और जो मूली के पत्ते हैं उसमें थोड़ा सा अभी एक मिनट इन्हें और हम पका लेंगे क्योंकि जो आलू है, आलू को हमने पहले ही थोड़ा फ्राई किया था इसलिए वो आधे से ज़्यादा तो तेल में ही पक गए थे। लेकिन मूली के पत्ते कच्चे ना रहें या फिर हरी सब्जी है आप थोड़ा कच्चा भी खा खा सकते हैं, ज़्यादा हेल्दी रहेगा।
तो इसे ज़्यादा ओवर कुक करने की ज़रूरत नहीं है। वापस से मैंने एक मिनट के लिए इसे ढका हुआ है। धीमी आंच ही रखनी है। भारी तले की कढ़ाई या पैन में बनाएंगे तो सब्ज़ी बहुत ही बिंदास बनकर तैयार होगी, जलेगी नहीं। अब पूरी तरह से पक चुकी है सब्ज़ी, तो लास्ट में इसमें तीखापन बढ़ाने के लिए यानी लाने के लिए हम डालेंगे लाल मिर्च का पाउडर, साथ ही साथ थोड़ा सा डालेंगे धनिया पाउडर। लाल मिर्च पाउडर आप अपने स्वाद के हिसाब से ही डालिएगा, नमक और मिर्च हमेशा अपने टेस्ट के हिसाब से। धनिया पाउडर बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, आधा छोटी चम्मच ही आपको डालना है। इसके बाद इसे अच्छी तरह से मिक्स कर दीजिए और जो खुशबू है वो बहुत ही कमाल की आ रही है, क्योंकि इसे पकाने में हमने पानी की हेल्प बिल्कुल भी नहीं ली और सिर्फ एक चम्मच तेल से इतनी बढ़िया हमने ये mooli ke patte ki bhujiya बनाकर तैयार की है। दोस्तों, इसी तरह की बढ़िया बढ़िया विंटर स्पेशल और भी अच्छी और आसान वीडियोज़ आपको मिलती रहेंगी। सो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, लाइक कीजिए। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।